पार्ट नाइन लाओ नहीं तो गल्फरेंड भाग जाएगी मेरी कोई गल्फरेंड ही नहीं है भाई पार्ट नाइन प्लीज आपकी गल्फरेंड की कसम अरे भाई मैंने बोला ना मेरी कोई गल्फरेंड नहीं है भाई पार्ट नाओ वर्ना आपकी गल्फरिंड भाग जाएगी मेरे साथ नहीं नहीं यहाँ पर मसाक हो रहा है एकदम से वक्त बदल दिया, जजबात बदल दिये, गल्फरिंड भगा दिये इस बार तुम लोगोंने मुझे कुछ जादा ही परिशान कर दिया इसलिए यह पार्ट नाओ नहीं दियल दन ब्रो यह लो तुम दुमारा पार्ट नाओ देखो और मुझे खैर मेरी चोड़ो तुम अपना पार्ट नाओ आइन इंज़ॉग करो अरे बाई वो तो कब की खत्म हो गई है इतनी जल्दी खेर चोड़ो बिडियो में यह वाली स्केच्च बुक दिखा दी थी हां कंप्लीट दिखा दी इसमें अब कुछ भी नहीं बचा है और अज के लिए हम क्या देखें हैं स्केच्च बुक यह फिर नोट बुक तो इसके क्या बता उसको कोई नोट बुक देखने का मन हो हाँ भाई बता तो इसका मूर तो नहीं है कोई भी नोट बुक देखने का इससे लिए चलो हम यह चोटी वाली देख लेते हैं वैसे चोटी मुझे पसंद नहीं है बड़ी जादा बड़िया होती हैं I mean sketchbook और इसमें भी का अब मुझे लगता है मैं भी शायद यह कोई डाइरी वगर भी हो सकती है क्यार वोजब छोड़ो इंट्रो को जादा लंबा ना रखते हुए लेट्स जंप राइट इंडव इंडव इट इदर इदर देखो कितनी मस्त दवाद आती है इसमें से इससे मैं वह मस्त ASMR वाली वीडियोस बना सकता हूं खैर इसको खोलने के लिए इस पर एक धाका सा लगा हुआ है तो हमें यह अटाना होता है और यह खुल गई और इस नोटबुक में मैंने सबसे पहले ड्रो किया है कुछ भी नहीं क्योंकि यह पहले पहले ही एक्शुल ट्रोइंग थी इस नोटब दिखाई थी उसमें ड्रो करने के एक दो महीने बाद जाकर मुझे नोटबुक मेली थी स्केच्च बुक मेली थी यह सब बहुत कंफ्यूजिंग है खर वो सब छोड़ो अगर तो मैं इस ड्रोइंग के बारे में बात करो तो इसमें मैंने के बलो के वाल हैचिंग यूज कर रखिए मैंने बाकी तो यह मेरी फर्स्ट ड्रोइंग थी इस स्केच्च बुक की तो इसलिए मैं इसके बार में जाद कुछ का उंगवा नहीं चलते हैं नेक्स ड्रोइंग पे यह हमार सनेमी और इसकी नागवे रही है इसका फेस का भी बढ़िया बनाया मैंने बाड़ी तो खेर आदी है दूरी बनाई है तो उसके बार मैं क्या ही बोलूँ वैल छोटी वाली स्केच्च बुक्स मुझे इस वज़े से पसंद नहीं है क्योंकि तुम उसमें जादा बड़ी चीज ड्रोई ही नहीं कर सकते हैं या तो तो तुम उनकी आदी है दूरी बाड़ी वो चीज तो तुम खेर कभी बना नहीं पाओगे वैसे साने में मेरा बन अब दी फेवरिट करेक्टर है डीमन स्लेयर से क्योंकि बहुत ही साथ कूल है इसके बाल भी वाइट है और इसको लेडने में भी मज़ा आता है खेर इसमें भी मैंने वर्टिकल एचिंग यूज करिया और इसमें भी और इसमें भी नेक्स्ट मैंने नागी ड्रो किया था ये भी ब्लू लोग सही है हाव ऐसे ये भी ब्लू लोग सही था मैं इसको बताना पूल गया यह शीडोर यूसे है तुमने ब्लू लोग सीजन टू में इसको देख लिया हुग आप तक हालाकि मेरे वाल चल रहा था smudging वगेरा सीखने का तो शुरू शुरू में और आ वगेरा ऐसी चीज़े मैं ऐसी ड्रॉव करता था वैसे इसके बाल मैंने कुछ जादा ही गने बना दिये और इसका body structure मुझे बहुत बढ़िया लग रहा है वैसे इसकी नाग मुझे डॉगी जैसी लग रही है नेक्स इसके बाद मुचिरो और ये शिनोबू पता नहीं मुझे ध्यान नहीं इसका नाम क्या था और वैसे तो ये drawing मुझे बहुत बेकार लग रही है इस बिचारी की तलवार भी नहीं बना पाया मैं या पर इसके पूरे कपड़ों में मैंने क्रॉस हेचिंग कर रखी है ये उतनी बुरी भी नहीं लग रही है पर फिर भी मैं दोनों को बाद में एक बार जरूर ड्रॉग करूंगा बिकाज वाइ नाट नेक्स्ट मैंने ये चिगिरी बनाया था ये भी ब्लू लोक से रहा है तुम सूच रहे होगे जिए कि ये सकेच्जबुक भी पूरी ब्लू की ड्रॉइंग से परेढ़ हो इसा नहीं है अब इस नहीं करे लिए बाकि अगर तुम इस डोड़ेंगे बारे में बात कर तो ये उतना भी बुरी नहीं है बाकी इधर साइड मैंने ये हागी मारूबन आ रखा है हाँ इसकी भी नाग बहती है बस वो इसकी दलवार की वे से तुम्हें दिखने ही रही होगी पैस ये ड्रोइंग मैंने बाद में बनाई थी और तुम क्लियरली देख सकते हैं इसमें मैंने समजिंग का यूज किया है तो इतनी जल्दी मैं समजिंग थोड़ी ना सीख जाओंगा पहले मेरा मन्द था इसको ट्रोव करने का अच्छे तरीके से पर फिर बात में ट्रोव करते करते में बहुत जादा बोर हो गया था जिसकी वेसे मैंने इसको ऐसे छोड़ दिया कभी कंप्लीट ही नहीं गया और जो चीज कंप्लीट नहीं उसके बारे में क्या बात करें इसके बाद वूँ ये बढ़िया है ये भी तुम में से ही किसी ने बोला था ये मॉस्टली मांगा पैनल्स वगरा में यूज करते हैं किसी फाइट सिक्वेंस में या फिर इस टाइप के सिक्वेंस में भाई ये इसागी तो लग नहीं रहा मेरे को वैसे मैंने इसका फेस बहुत जादा बढ़िया ड्रो किया है और यहां कुछ जादा लो लेवल डीटेलिंग होई है इसके बाद ये मेरी लाइफ का सबसे गंदा तांजेर ट्रो किया है मैंने जो मैंने तुम्हार ले टुटोरियल में ट्रो करके दिखाया था वो इससे लाग गुना जादा बढ़िया था इधर मैंने गट्स बनाया था जो कि सही लग रहा है कम से कम इसकी तरह तो नहीं है वैसे इसमें भी कुछ जादी जल्ली में हैचिंग करी है मैंने और बालों की तो भाई क्या ही वोलूम है पहले तो ये ट्रोइंग मुझे सही लग रही थी पर जब मैंने इसको जादा पास से देख लिया तो आप ये मेरे को बहुत ही जादा गंदी लग रही है इसमें बहुत सारी मिस्टेक्स दिख रहे हैं मुझे और ये भाई इसको तो रहन दो इसके वारे मैं कुछ भी बोलना ही नहीं चाहता नेक्स्ट इसके बाद ये दो लड़किया बनाई थी ये अटेक उन टैटन से एनी है और ये पता ने इसका क्या नाम था ये सोलो लेवलिंग से है वैसे वैसे उसमें एक ही लड़की थी शायद और वो भी मैंने इतनी गंदी बनाई है मैंने इसका सिर कुछ जादे लंबा बना दिया ऐसा लग रहा है इसने विक बेहन रखिया और इसकी शकल में भी पूरी मैं घड़वड़कर रखिया मैंने शेडिंग भी मैंने कुछ खास नहीं करिया सब कुछ मैंने बहुत जली अली में किया इस ड्रोइंग में ऐसा लग रहा है यह मैंने बनाई ही नहीं है पर यह वाली इतनी बुरी नहीं लग रही हला कि इसकी एक आख बढ़ी है एक आख चोटी है पर इसका फेशिल स्ट्रक्शर काफी बढ़िया बनाया मैंने इसमें मैंने कुछ जादा शेडिंग मेडिंग भी नहीं कर रखी इसको बहुती क्लीन बनाया मैंने ऐसा लग रहा है पूरी मैनत मैंने इस लड़की को ड्रोग करने में कर दी इस बिचारी में तो कोई मैनती नहीं करी मैंने इसके बाद मैंने यह लीवाई बनाया था यह बढ़िया तो लग रहा है पर यह थोड़ा-थोड़ा लड़की जैसा लग रहा है और यह कासुकाबे, कोकोशिबो, पता नहीं क्या नाम दैसका मुझे इसका नाम दियान नहीं है वैसे यह चेंज सुमेंस है और मैं इसकी डाड़ी बनाना भूल लिया इस वज़े से शायद तुम्हें पैसान में नहीं आ रहा होगा वैल चलो अच्छी बात है कम से कम इसमें मैंने इस शेडिंग तो अच्छे से करी है वैल इस नोटबुक की एक और बुरी बात यह है कि यह वाला पीज तो काफी जाद स्मूध है और इधर साइड वाला पीज थोड़ा सा रफ होता है तुम इस पे लाइन्स वगरा सी देख सकते हो जिसकी वज़े से ड्रॉ करने में मुझे थोड़े बहुत दिक्कत आती है इस स्केच्च बुक में नेक्स्ट मैंने यह बनाया था इस यह वैसे तो शकली बनाई है मैंने और वो भी ढंक से नहीं बनाई इसके सेर में में काफ़ी साही गली है थोड़ा बहुत इंक को ब्रेंड कर निकले मैंने अपनी श्मजिंग भीगर रख्या है इस में भी करी है जोड़ी बहुत महत्त शमजिंग में इसके बाद मैंने जो बनाया था ये मेरी जोरो की first और final drawing थी जो मैंने सही बनाई थी इसको तो drawing नहीं किया सकते न और इसकी jawline में कुछ तो गड़बड है दाया कुछ तो गड़बड है बाकि इसमें भी मुझे गलतियां गलतियां देखना स्टार्ट हो गई है इसका कान भी मैंने कुछ जादा ही नीचे बना रखा है थोड़ा सा ऊपर होना चाहिए था हैचिंग के नाम पे इसमें भी बस लाइने बना रखी है इंदर उदर शायद पुराने वाले बी क्रियेटिप को शेडिंग होगे रखना इतना पसंद नहीं था इसके बाद मीका सा वैसे लड़की गम लड़का जादा लग रहा है मेरे को खैर जो भी हो ये जोरो वाली ड्रॉइंग से तो ठीक ही है ओवरॉल इसका स्ट्रक्चर मुझे काफी साही लग रहा है आँख ना कान सब चीज़े अपनी अपनी जगे पर ही है इसके बाद मैंने ये शायद इनोस के है बस इसके इस मास्क को देख करके मैं पहचान पा रहा हूँ अधरवाइस तो तुम भी नहीं पहचान पाओगे ये भी मैंने बहुत ही जादा जल जल्दी में बनाया होगा पता नहीं कहा जाने की जल्दी थी मुझे एक बनेट इसकी नाक कहां पर बनाये मैंने नाक ही है ना इसकी इसके बाद मैंने गोकू बनाया था और ये काफी बढ़िया लग रहा है बस इसका मुझे जादा ही उबर बना दिया मैंने और इधर साइड मैंने ब्लैक गोकू नई, Goku Black बना रखा है Black Goku थोड़ा सा अजीब साउंड करता है इसका Body Structure मैंने काफी सही बनाया पर इसकी आखे, नाक और मुझे थोड़े से बड़े बनाने चाहिए थे कुछ जादे ही छोटे बना दिये हैं मैंने Shading के नाम पे दोनों मैंने Lining कीच रखी हैं इसमें मैंने काफी अच्छे तरीके से कर रखी हैं और यहां पे थोड़ा सा साई से नहीं किया मैंने Next मैंने, यह मेरी सबसे गंदी Blue Log की ड्रोइंग है अब तक की और मैं इसके बारे में कुछ भी बात नहीं करना चाहता इसके पगर में मैंने यह दोनों बना रखे नारूटो और जिराया और यह मेरी इस स्केच बुक की वन एन ओली फेवरेट ड्रोइंग है इस वाली ड्रोइंग में मैंने अच्छे तरीके से हैचिंग कर रखी है और मैंने कहीं कहीं पर स्पजिंग भी करी है नेक्स्ट मैंने नारूटो और सासके बनाये थे और यह सासके का कुछ जादी बड़ा हो गया पेट भाई तबी तो नारूटो ने उसे उठा रखा है और यह सासके इदर उंगली कर रहा है गोजो की तरफ वैसे ही यह ड्रोइंग भी उतनी बुरी नहीं है है मैंने इसमें कोई भी ड्रोइंग सीरेस होके बल्कूल भी नी बनाई तुम देख सकते हैं मैंने समज़िंग करी हुई है और इसमें हैचिंग यूज करी हुई है नेक्स्ट मैंने इताच्य और सासके बनाया था फिर से और यह सासके की हाइट मेरे को जादे बड़ी लग रही है यह मुझे इताची के बरावर का दिख रहा है खेर इताची बड़ी है उसमें कोई बुराई नहीं है और तुम क्लिरली देख सकते हैं इसमें भी मैंने वर्टिकल हैचिंग यूज करी है इधर साइड मैंने हागी मारू बना रखा है यहाँ पर मैं हागी मारू वर्सिस सुकुना करवाने वाला था पर फिर मैं पक्का उसे ड्रॉ कर नहीं बूल गया हूँगा नेक्स्ट अरे भाई यह क्या है बंदर जैसा क्यों लग रहा है मेरे को तो वैसे तो मेरा पोर्टरिट बनाने का मनता है यहाँ पर और पोर्टरिट बनाते बनाते यहाँ पर एक खिचडी बन गई और इधर मैंने फिर से इताचियू जी हवा ना रखा है उचिया ग्लैन खत्म करने के चक्कर में बिचारे के फेस पर जुर्रियां बढ़ गए है की रात में इस पर मैंने वर्टिकल एचिंग करी हुई है और पोस भी इसका मैंने एनमे एक्यूरिट बनाया है तो वो सही लग रहा है हां बस यह पूरे बेज में आया था तो जादा बढ़िया रहता इसके बाद मैंने यह दूजी है इससे इच्छी बाड़ी तो भाई तुमारी ही होगी इधर मैंने तांजीरो और नेज को बना रखे है वेल इन दोनों की शकल मेरे को काफी बढ़िया लग रही है और बाकी सब तो मेरे को बहुत ही बेगा लग रहा है इस हाथ को बनाने में तो कुछ ज़्यादा यालास कर दिया मैंने इसमें भी शेडिंग के नाम पे आर्डी टेडी लाइने बना रखे है मैंने हाँ उपर गाफी बड़िया शेडिंग करी है नीचे आते आते सब कुछ गड़बड़ कर दिया मैंने इसके बाद मैंने गो जो सेंसे और ककाशी सेंसे दोनों बना रखे हैं हलाकि इसका मास्क मैंने कुछ जादे उबर बना दिया और इसमें तो मैंने मुल्टी डिरेक्शनल शेडिंग करी है वर्टिकल, हॉरिजोंटल, क्रॉस, सारी की सारी मिक्स कर रखे है इधर ये बालक बना रखा है और इसका मुझे नाम नहीं बता क्यूंकि मुझे किसी के भी नाम याद नहीं रहते वैसे मैंने इसको ड्रव करना स्टार्ट किया था बलू पैंसे और वो स्टार्ट करती, खत्म होगया तो फिर बाकी का मुझे ब्लैक पैन से बनाना पड़ गया इसने कुछ इंफिनिटी गॉटलिट जैसा पैन रखा है और इसके सूपर सेन बाल इसकी हाइट से भी जादा लंबे है नेक्स्ट मैंने गोहान बनाया था और ये चले ये थोड़ा बहुत सही है पर अब ये क्या कर दिया इधर इधर ये माकी बना रखी है मैंने ये शायद मैंने पोज वगरा प्रैक्टिस करने के लिए बनाई थी वैसे ये पोज इतना भी बुरा नहीं है और इसके बाद इतनी देर खुद को डॉर्चर करने के बाद फाइनली थोड़ी बहुत अच्छी ड्रॉइंस आ गई ये हमारा आखी है चेंज समयन से ये मस्त चाय पी रहा है पर इसकी नजरे कहीं और ही है इसमें स्मजिंग कर रखी है इसकी वेसे एक बहुत ही दवा कूल लग रहा है पर मैंने इसकी शकल पर शेडिंग कर रखी है इधर साइड मैंने यूटा बना रखा है और इसमें भी मैंने काफी बढ़ी है दरीके से समजिंग कर रखी है यहाँ पर मैंने थोड़ी थोड़ी हैचिंग भी यूज कर रही है डार्क शैडोउस को दिखाने के लिए और इसकी शकल भी सही है बस मैं थोड़ा बहुत नीचे और ड्रॉकर देता तो जादा बढ़िया रहता इसके बाद ओ भाई ये क्या है पानवान खा रखा है कैसने तो गाइस आज के लिए इतना ही करते हैं वैसे भी मेरी तब यह झाल को डार्क बाँ